देखो, एक चीज मैं आपको बता दूं सभी को, बाद में मत कहना कि सर आपने बताया नहीं था, आपको इन्फॉर्मेशन थी लेकिन आपने नहीं बताया था। तो मैं आपको पहले ही बता के चल रहा हूं, ये नवंबर का एग्जाम अभी आ रहा है, इसके रिस्पेक्ट में कुछ चीजें हैं जो मैं आपको बताना चाहता हूं, कुछ इंफॉर्मेशन देना चाहता हूं। बहुत बड़ा अलर्ट है ये आपके लिए। अगर आपने इसको पिक कर लिया और जो मैं आपको बता रहा हूं उसको फॉलो कर लिया तो डेफिनेटली आप देखना आप अपने एग्जाम्स को क्रैक कर पाएंगे नवंबर 2022 के एग्जामिनेशंस को। वो कैसे कर पाएंगे मैं आपको बताता हूं, लेकिन उससे पहले मेरी हम्बल रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आप चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो तो प्लीज चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिएगा और शो करिएगा अपना लव। और एक चीज और बता दूं, हमारा फेसबुक पे एक नया पेज बना है ट्रेनिंग वर्कशॉप का, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, वहां पे उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। फेसबुक पे नया पेज है, प्लीज उसको फॉलो करना, आपकी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग को भी हम बहुत सपोर्ट कर रहे हैं। तो all my CA students, actually मेरे कुछ सीनियर हैं जो मेरे नियर हैं और डियरेस्ट हैं सेंट्रल काउंसिल्स में, और उनसे कुछ चीजें मुझे पता लगती हैं, तो ये एब्सोल्युटली आपके एक बहुत बड़ी चीज हो सकती है। अब जो नवंबर का एग्जाम्स आपका जो ड्राफ्ट हो रहा है, मैं आपको बता दूं इस पर्टिकुलर सिचुएशन में कि आपका जो एग्जाम्स है वो किस तरह का आने वाला है, कैसा आएगा। It means that कि आपका टफ आएगा या थोड़ा हल्का आएगा या फिर एक एवरेज लेवल पे आएगा। देखो, एग्जाम्स में जो अभी पता लग रहा है कि ICAI new education and trainings को भी यहाँ पे लॉन्च करने वाली है, जल्दी ही आपको नोटिफिकेशन देखने को मिलेगा नवंबर एग्जामिनेशंस के बाद। लेकिन at the same time जिस हिसाब से ICAI ने अपना न्यू सिलेबस ड्राफ्ट करा है 2023 के अंदर, तो उसको देखते हुए ICAI नवंबर 2022 के एग्जामिनेशंस को थोड़ा टफ बनाने वाली है। ये मैं आपको पहले ही बता दे रहा हूं, बाद में मत मुझको बोलना कि सर आपने नहीं बताया था। थोड़ा टफ आएगा, मतलब आप ये समझ के चलना, मतलब एवरेज से ऊपर आने वाला है आपका पेपर। एवरेज पेपर बिल्कुल नहीं आएंगे, इस बात से माइंड अपना मिथ हटा देना, क्योंकि आज जो मैं आपको बता रहा हूं इसको आपको देखा भी दूंगा मैं नवंबर के एग्जाम्स होने दो एक बार। और at the same time कि जो अभी आपके एग्जाम्स होंगे वो टफ क्यों आएंगे, क्योंकि ICAI ज्यादा से ज्यादा कोशिश ये करने वाला है कि जितने स्टूडेंट्स आपके नए एजुकेशन एंड ट्रेनिंग स्कूल्स में एनरोलमेंट करें उनके लिए ज्यादा बेटर है, क्योंकि वो जो आपका करिकुलम्स डिजाइन किया गया है बहुत ही प्रैक्टिकली है, बहुत ही हर चीज को समझने लायक है, उसमें हर एक चीज का कंटेंट जो डिस्कशंस किया गया है, this is very very बहुत ही स्मार्ट कंटेंट डाला है। और ICAI ने उस कंटेंट को देखते हुए जो अपने पास ग्लोबलाइजेशन है उसको देखते हुए ही ये मटेरियल ड्राफ्ट किया है। तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट ये है कि आप जितना भी अपने एग्जाम्स को प्रिपेयर कर रहे हैं बहुत ही लॉजिकल और प्रैक्टिकल तरीके से प्रिपेयर करें, रट्टाफिकेशन मत करें, क्योंकि ICAI जो अपने एग्जाम्स ड्राफ्ट करने वाला है वो नवंबर का एग्जाम थोड़ा सा टफेस्ट में आपको देखने को मिलेगा। इसलिए मैं आपको पहले ही बोल दे रहा हूं कि आपका अगर प्रिपरेशन आपकी वीक है या फिर नंबर ऑफ रिवीजन्स आपने कम कर रखे हैं, या फिर आपका सिलेबस थोड़ा सा भी आप छोड़ के जाते हैं तो वो आपके लिए डेंजर हो सकता है। So all my CA students, एक बार और आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि अगर चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना। Thanks a lot and thanks for watching this video. God bless to all of you. And last but not the least, Facebook का नया चैनल हमने नया पेज क्रिएट करा है, that is training workshop. Description में उसका लिंक दूंगा, प्लीज जाकर के ज्वाइन करना। So thanks a lot and thanks for watching this video. God bless to all of you.